चल दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास 10 वाले बच्चे का हिंदी का। हम लोग जो Sent-up Exam हुआ था 2021 में, उसका हिंदी का हम लोग क्वेश्चन आंसर ऑब्जेक्टिव और लॉन्ग सब करने वाले हैं। क्योंकि देखो ये एग्जाम में मतलब कभी कम, ये आपका एग्जाम का पैटर्न भी बताएगा और बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में लड़ने के चांसेस बनते हैं। तो सारे बच्चे जैसा देख ले कैसा क्वेश्चन है हिंदी का और कैसा इसका दो नंबरिया पाँच नंबरिया क्वेश्चन है, कितना आपका तैयारी हो चुका है, ये सारी बातें समझ ले, ठीक है ना। तो ध्यान से एक एक क्वेश्चन को ऑब्जेक्टिव को मैं सॉल्व करता हूँ और आपको समझाते चलता हूँ। देखो बुआ, सबसे पहली बात आपको ऑब्जेक्टिव में पहला क्वेश्चन देखो पूछेगा 100 क्वेश्चन लेके आप बोला है कि आगे देख सकते हो ऊपर सबसे ऊपर हेडिंग में लिखा है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, ठीक है ना। बोले कि प्रश्न संख्या 1 से लेकर 100 तक प्रत्येक वस्तुनिष्ठ प्रश्न के साथ चार चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से कोई एक सही है। इन 100 प्रश्नों में से किन्हीं 50 प्रश्नों का ही हमें उत्तर देना है चुनकर, और भी ओ एम आर सीट में आपको भरना है, ठीक है। तो 100 में से 85 में जवाब देना है। देखो पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन मैं पढ़ रहा हूँ। पहला क्वेश्चन है भीमराव अंबेडकर की दृष्टि में लोकतंत्र का क्या अर्थ है, ये पहले चैप्टर में पढ़ना है। तो लोकतंत्र में लोगों में पारस्परिक श्रद्धा और सम्मान का भाव होनी चाहिए, ऐसा भीमराव अंबेडकर कहते हैं, तभी जाकर सच्चा लोकतंत्र की स्थापना होगी। मतलब इसमें ऑप्शन कौन सा डीसी होगा, जिसने लगाया वो सही है, ठीक है ना। इसका दो नंबर जैसा आप क्वेश्चन देखेंगे, दो नंबर क्वेश्चन है कि the rise the rise and fall of the Hindu women किसने लिखा, मतलब इसके लेखक कौन, ये भी एक पुस्तक है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा ही लिखा गया कि the rise and fall of the Hindu women के लेखक कौन है, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इसमें ऑप्शन ए टच करेगा, ठीक है। अगला तीसरा क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूं। तीसरा क्वेश्चन कर रहा है कि बीस के दांत कहानी का प्रमुख पात्र कौन है। देखो बीस के दांत कहानी का प्रमुख पात्र क्या है, पहले ऑप्शन समझ लो उसके बाद आंसर देना होगा, घबरा कर नहीं देना है। पहला देखो ऑप्शन है सेन साहब, ऑप्शन बी सेन साहब की पत्नी गिरधर सेन साहब की बेटी। तो इसमें शुरू से अंत तक कहानी में कौन छाया है, सेन साहब छाया है शुरू से अंत तक, इसका मतलब इसमें ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, सेन साहब हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन 4 नंबर है, दैवत विज्ञान क्या है। दैवत विज्ञान क्या है, तो दैवत विज्ञान देवताओं का एक विज्ञान है, उसमें देवता के बारे में ही पढ़ना आपको, तो इसमें ऑप्शन सी टच होगा। पांचवा क्वेश्चन जैसा आप देख सकते हैं, पांचवा क्वेश्चन क्या है, पांचवा क्वेश्चन बोल रहा है कि नाखूनों को किससे किससे रगड़ कर लाल और चिकना बनाया जाता था। देखो नाखून क्यों बढ़ते हैं, जो चैप्टर है ना वो सब मैं आपको पढ़ा चुका हूं, उसमें आपको बताया गया था कि नाखूनों को मोम और अलता से रंग कर उसको चिकना और लाल रंग का बनाया जाता था, ठीक है ना। अगला देखो छठा क्वेश्चन है, दारिस क्या है। देखो बुआ दारिस बताया गया था कि प्राचीन सोने का एक सिक्का था जिस जो वारेन हेस्टिंग्स को मिला था, ठीक है ना। तो देखो इसका ऑप्शन हम लोग टच करेंगे कौन सा, डी टच करेंगे। सातवां क्वेश्चन देखिए आपका क्या बोला है, सातवां बोल रहा है कि काशी को किस नगरी के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन देखिए इसमें, तो देव की नगरी के रूप में जाना, जाना जाता है, इसमें ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, सी से हो जाएगा, ठीक है। 100 क्वेश्चन है, थोड़ा सा स्पीड में हम लोग बढ़ेंगे क्योंकि सारी बातें हम लोग को समझाना है। देखो अगला क्वेश्चन आठवां देखिए, आठवां बोला है सिक्थक, सिक्थक का क्या अर्थ है। देखो सिक्थक का अर्थ हमेशा याद रखना मोम होता है। बोला सिक्थक, सिक्थक, सिक्थक का क्या अर्थ है, तो सिक्थक का अर्थ क्या होता है, मोम होता है। नौवा क्वेश्चन देखिए, नौवा क्वेश्चन है कि बहादुर ने माँ के रखे रुपयों में से कितने रुपए निकाल लिए थे। देखो बहादुर जो था ना अपने माँ के रखे घरे में से दो रुपया निकाल कर भाग गया था, ऑप्शन इसमें बी टच करेगा। दसवां क्वेश्चन आपको दिखाई दे रही होगी, परंपरा का मूल्यांकन शीर्षक पाठ किनके द्वारा लिखा गया। अरे भैया सबको ही जानता है, हजारी रामविलास शर्मा के द्वारा लिखा गया। ऑप्शन इसमें से कौन सा टच कर लेंगे, सी टच कर लेंगे। यहाँ पर ग्यारहवां क्वेश्चन आप देख सकते हैं, ग्यारहवां क्वेश्चन, जीत जीत मैं निरखट हूँ पाथ के केंद्र में है क्या है, मतलब बताइए जीत जीत मैं निरखट हूँ किनके द्वारा लिखा गया, तो बिरजू महाराज के द्वारा लिखा गया। तो इसमें ऑप्शन कौन सा टच हो जाएगा, बिरजू महाराज। बारहवां क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ, बारहवां क्वेश्चन आपको दिखाई दे होगी, ऑप्शन भी दिखाई दे होगी। बारहवां क्वेश्चन है, यंग इंडिया के संपादक कौन है? यंग इंडिया, हरिजन, ये सब जो पत्रिका था ना उसके संपादक कौन थे? महात्मा गांधी थे। तेरहवां क्वेश्चन आप देख सकते हैं, तेरहवां क्वेश्चन है शेक्सपियर किस भाषा के कवि थे? अरे भी जो शेक्सपियर थे ना वो कहाँ थे? इसको विलियम शेक्सपियर भी हम लोग कह सकते हैं। तो शेक्सपियर अंग्रेजी भाषा के कवि थे। किस भाषा के? अंग्रेजी भाषा के। देखो यहाँ क्वेश्चन थोड़ा सा पलटने वाला है कि तीसरा साक्ष्य पुस्तक किनके द्वारा लिखी गई? देखो तीसरा साक्ष्य चाहे तीसरा सप्तक, अगर तीसरा साक्ष्य भी एग्जाम में पूछे चाहे तीसरा सप्तक भी पूछे तो इन दोनों के लेखक कौन है? अशोक वाजपेयी है, ठीक है ना। अगला देखो पंद्रहवां क्वेश्चन, राष्ट्रकूट राष्ट्रकूट शासक कहाँ के रहने वाले थे? देखो राष्ट्रकूट कूट जौन शासक थे ना वो महाराष्ट्र के रहने वाले थे, महाराष्ट्र के, आंध्र प्रदेश के, ये सब रहने वाले थे, ठीक है ना। वो कर्नाटक के नहीं रहने वाले थे। तो इसमें ऑप्शन कौन सा टच कर लीजिएगा? सी, आंध्र प्रदेश के रहने वाले थे। इसमें ऑप्शन कौन सा सी हो जाएगा। राष्ट्रकूट शासक महाराष्ट्र नहीं दिया तो भाई आंध्र प्रदेश टच कर लेंगे। अब देखो सोलहवां क्वेश्चन आपको दिखाई देगा। सोलहवां क्वेश्चन बोला है कि ट का, ट का उच्चारण स्थान क्या? देखो देखो दो तरह द होता है, एगो ट दांत से बोली जाती है, एगो मूर्धा से बोली जाती है। तो ये है ट मूर्धा से बोलने वाला है, त त त त, एगो त होता है दांत से बोलने वाला, त त त त, उसमें दांत स्पर्श करता है तो उसको वो दंत से हम लोग बोलते हैं। लेकिन हई वाला जो त दिया ना इसका मूर्धा ट ठ द ढ और ये सब किससे बोली जाती है? मूर्धा से बोली जाती है। ऑप्शन ए टच कर लीजिएगा। देखो अगला क्वेश्चन, नायक का संधि विच्छेद क्या होगा? नायक का संधि विच्छेद नए जोड़ अक होता है, इसमें ऑप्शन बी टच करिएगा, नए जोड़ अक। अठारहवां क्वेश्चन बताना निम्न में से कौन शुद्ध है, मतलब कौन सा शुद्ध वाक्य हमें यही बताना है। तो ऑप्शन देखिए मरण, यहाँ और लाना होगा, रुग्ण भी गलती है, वनवास, ये वनवास ऐसे ही होता है, तो इसमें ऑप्शन सी टच होएगा, वनवास शुद्ध शुद्ध शब्द है, ठीक है ना। श्याम क्या है? श्याम एक नाम है, इसका मतलब व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। तो इसमें ऑप्शन आपका क्लियर हो गया, कौन सा बीसी होगा। अगला बीस नंबर क्वेश्चन जरा सा आप देखिए, इसका बीस नंबर क्वेश्चन बोला फुटपाथ। देखो फुटपाथ जो शब्द है ना ये पुल्लिंग है, फुटपाथ क्या है तो पुल्लिंग है। अगला क्वेश्चन आपको बताऊं तो कर्पूर क्या है, तो कर्पूर, कपूर का तत्सम रूप कर्पूर होता है, तो कर्पूर एक तत्सम है, क्या है? तत्सम है। अगला देखो बाईसवां क्वेश्चन आपको दिखाई दे रही होगी। बाईसवां क्वेश्चन बोला कि नेता का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? नेता का नेताइन होगा, जेठ का जेठाइन होगा, देवर का देवरानी होता है। तो वैसे ही नेता का नेता शब्द का नेता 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 शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? नेताइन होगा, ऑप्शन बी टच करिएगा। अगला बोल रहा है कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? सबको ही जानता है सर्वनाम के छह भेद होते हैं, इसमें ऑप्शन सी टच कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको दिखा रहा हूँ चौबीस नंबर। देखो बुआ चौबीस नंबर क्वेश्चन क्या है? चौबीस नंबर बोल रहा है कि यह घर किस विशेषण का उदाहरण है? यह घर, देखो यह घर मतलब उसकी विशेषता, उसके घर की विशेषता बताई जा रही है, इसका मतलब गुणवाचक विशेषण हो जाएगा, गुण बताई जा रही है विशेषता, ठीक है ना।
किसका उदाहरण, किस विशेषण का उदाहरण है? तो यह संख्या बताई नहीं जा सकता है, सर्वनामिक बताई नहीं जा सकती है, परिमाण उसका बताई नहीं जा सकता। इसका मतलब यह घर, यानी जिसके घर के बारे में बताई जा रही है उसका गुण बताई जा रही है, यह घर। अच्छा सोचिए, कोई आपके घर के बारे में कब बोलता है? जब भाई आपके घर में कुछ खास होगा तब ना, ये आप लोगों के लिए खास होंगे। तो यह घर किस विशेषण का उदाहरण है? ऑप्शन ए टच करिएगा, गुणवाचक विशेषण, ठीक है ना। पच्चीसवां क्वेश्चन आप देखिए, बोला है कि जिसका कर्म हो या जिसके साथ कर्म की संभावना हो उसे क्या कहते हैं? देखो बुआ, जिसका किया गया कर्म हो, चाहे कर्म होने की संभावना है, तो उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। ऑप्शन सी टच करिएगा। देखो यहाँ पर छब्बीसवां क्वेश्चन क्या बोला है कि रसखान किस राजवंश में उत्पन्न हुए थे? रसखान साहब पठान राजवंश में उत्पन्न हुए थे। सत्ताईसवां क्वेश्चन आप देख सकते हैं। सत्ताईसवां बोला है कि मोह मानिक लय, मोह मानिक में, मोह मन मानिक लय गए हो चितय चोर नंद नंद, किस कविता की पंक्ति है? तो भैया सबको ही जानता है, प्रेम ऐनी सी राधिका वाले चैप्टर्स का ये है पंक्ति, ठीक है ना। इसमें ऑप्शन सी टच कर लीजिएगा, ठीक है, प्रेम ऐनी सी राधिका, हाँ जी यही होगा। आगे देखिए अट्ठाईस नंबर, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि कुंवर नारायण की कविता कौन सी? एक वृक्ष वृक्ष कहता है, इन्हीं की कविता है। प्रेमघन अपना आदर्श किसे मानते हैं? भारतेंदु हरिश्चंद्र को अपना आदर्श मानने का वो काम करते हैं प्रेमघन। और यहाँ पर तीसवा आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा, तीसवा नंबर क्वेश्चन देखिए, तीसवा क्वेश्चन लिखा है कि लौट कर आऊंगा फिर कविता किस कवि के द्वारा अनुवादित है? तो जीवनानंद दास के द्वारा अनुवादित है, इसमें से ऑप्शन डी हो जाएगा। इकतीस नंबर है कि जीवनानंद दास किस भाषा के प्रसिद्ध कवि? अरे जीवनानंद दास बांग्ला भाषा के प्रसिद्ध कवि है, बंगाल में फिर आने की बात भी करते हैं वो, उनका कवित्व का नाम है लौट कर आऊंगा फिर। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, आंगन के आंगन के पार द्वार किस कवि की रचना है? तो आंगन के पार जो द्वार है ना वो अज्ञेय की रचना, अज्ञेय मतलब सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन अज्ञेय की रचना है, इसमें से ऑप्शन सी सी हो जाएगा। अगला तैंतीसवां नंबर क्वेश्चन देखिए, तैंतीसवां नंबर आपका क्वेश्चन हो रहा है कि मानव का रचा हुआ सूरज मानव को भाप बनाकर सोख गया, यह पंक्ति किस कविता की है? तो हिरोशिमा की है। उगता हुआ सूरज किसको किस देश को कहा जाता है? जापान को कहा जाता है। हिरोशिमा कहाँ पड़ता है? जापान में पड़ता है, ठीक है ना। हिरोशिमा नागासाकी में ये सब गिरा दिया गया था बम, तो इसमें ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और चौंतीस नंबर जो क्वेश्चन है, जनतंत्र कविता के रचनाकार कौन है? जनतंत्र कविता का रचनाकार कौन है? तो रामधारी सिंह दिनकर, इन्हीं के नाम के आगे देखो, नाम क्या है, क्या लग रहा है? दिनकर लग रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, पैंतीसवां नंबर क्वेश्चन क्या है? पैंतीसवां नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि कवि रसखान द्वारा कृष्ण भक्ति संबंधी रचनाएं प्राप्त होती है, मतलब कवि रसखान द्वारा कृष्ण भक्ति संबंधी रचनाएं प्राप्त होती है किस पुस्तक में? तो प्रेम वाटिका पुस्तक में कृष्ण की भक्ति प्राप्त होती है। देखो रसखानी जौन थे ना, एक मुस्लिम होते हुए भी वो भगवान कृष्ण के प्रेम के रंग में घुल चुके थे, ठीक है। छत्तीस नंबर, छत्तीस नंबर चिदम्बरा के लेखक कौन है? अरे सबको ही जानता है चिदम्बरा के लेखक कौन है, सुमित्रा नंदन पंत। आप पढ़े होंगे, तीस कोटि संतान नग्न तन अर्ध सुधित शोषित निरस्त जन मूढ़ असभ्य शिक्षित निर्धन नतमस्तक तरुतल निवासिनी, ठीक है ना। ये सुमित्रा नंदन पंत के द्वारा लिखी गई है। एक क्वेश्चन और इनसे पूछता है, हिंदी का सुकुमार कवि किनको कहते हैं? तो याद रखिएगा हिंदी का सुकुमार कवि सुमित्रा नंदन पंत को ही कही जाती है, ठीक है ना। इसमें ऑप्शन एसी होगा। अब देखो सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, गुणाकर मूल्य, मैंने आपको बता दिया था गुणाकर में कौ वर्ड आप देख सकते हैं, पांच गो वर्ड है। आप मूल्य में कौ गो, तीन गो लेकर चले, तीन पाँच पैंतीस हो जाएगा, ठीक है ना। तो गुणाकर मूल्य का जन्म उन्नीस सौ पैंतीस में हुआ था। अगला अड़तीसवां क्वेश्चन आपको दे रहा है, अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखिए क्या दिया है अड़तीस नंबर है, बेटे के आंसू क्यों आ जाते हैं? तो विफलता के कारण, ऑप्शन ए अक्षर ज्ञान में आपको पढ़ना है, ठीक है ना। अगला उनचालीस नंबर है कि कवि धर्मवीर भारती द्वारा भाषांतरित कविता कौन है? मतलब ये अन्य कवि है, तो देखिए रेनर मारिया रिल्के एक जर्मनी कवि थे, उनके कविता को हिंदी में भाषांतरित करने वाले ये थे धर्मवीर भारती। उस कविता का नाम था मेरे बिना तुम प्रभु। इसके लेखक कौन है? रेनर मारिया रिल्के है। रेनर मारिया रिल्के के पिता का क्या नाम, क्या नाम है? तो जोसेफ रिल्के है, ठीक है ना। ये सब क्वेश्चन पूछता भी है। चालीसवां क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ। चालीसवां क्वेश्चन है, दूसरे के इशारों पर भटकने वाले लोग को क्या कहते हैं? अरे मूर्ख कहते हैं, मूर्ख को मूढ़ कहते हैं, फुलिश कहते हैं। इसमें ऑप्शन डी सी हो जाएगा। प्रलय, बोले प्रलय का उपसर्ग क्या है? तो उपसर्ग पहले देखी जाती है, तो प्रलय में प्र उपसर्ग होगा, इसमें ऑप्शन ए सी हो जाएगा। आगे देखिए बयालीस नंबर क्वेश्चन क्या बोला है, बयालीस नंबर क्वेश्चन क्या बोला है इसको समझिए। बयालीस नंबर बोला है पहाड़ शब्द का विशेषण क्या होगा? पहाड़ी होगा, इसमें ऑप्शन बी सी हो जाएगा। निर्भय शब्द में कौन सा समास है? तो निर्भय में हमेशा अव्ययी भाई समा-, अव्ययी भाव समास होता है, इसमें से ऑप्शन बी टच कर दीजिएगा। आगे मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊं तो आगे देखिए चौवालीस नंबर आप आगे क्वेश्चन देख सकते हैं। चौवालीस नंबर बोला है कि कहा जा सकता है किस पदबंध का उदाहरण है। देखो कहा जा सकता है तो किसके बारे में कहते हैं? विशेषण हो गया, किसी विशेष व्यक्ति के बारे में कहा जा सकता है, भाई वो अच्छा लड़का है तो कहा जा सकता है किस पदबंध का उदाहरण है, तो इसमें ऑप्शन बी टच करिएगा, विशेषण पदबंध, ठीक है। अगला क्वेश्चन मैं आपको दिखाऊं, अगला पैंतालीस नंबर है कि आगामी शब्द का विलोम क्या होगा? आगामी का मतलब आने वाला, आप विगत का मतलब जो हम बीत गया है, ठीक है ना, तो आगामी शब्द का विलोम शब्द विगत हो जाएगा, इसमें ऑप्शन टच कर लीजिएगा बी। आगे दिखा रहा हूँ छियालीस नंबर क्वेश्चन आपका, छियालीस नंबर बोला है कि जो मापा ना जा सके उसे क्या कहता है? जिसको नहीं माप सकते हैं वो अपरिमेय होता है, मतलब अमर हो जाता है, इसमें से ऑप्शन आप डी टच कर लीजिएगा। अगला आपको सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि अपने पैरों पर खड़ा होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? ऑप्शन देखिए क्या क्या दिया है, बुरी तरह पछताना, स्वावलंबी होना, मतलब स्वावलंबी का मतलब क्या होता है? एकदम अपने आप पर निर्भर हो जाना, बराबर मानना या संतोष होना। देखो अपने पैरों पर खड़ा होना मुहावरे का अर्थ होता है स्वावलंबी होना, इसमें से ऑप्शन बी टच कर लीजिएगा, इसका मतलब होगा कि किसी और पर निर्भर नहीं रहना, ठीक है। अगला क्वेश्चन मैं दिखा रहा हूं आपको अड़तालीस नंबर। अड़तालीस नंबर बोला है कि शुद्ध वाक्य है, ठीक है ना, इसमें ऑप्शन देखिए, पता नहीं इनमें कौन सा शुद्ध वाक्य है। तो आप किताब कैसे मांगते हो? मुझे किताब दो, इन्हें बोलता है मुझे किताब दी, नहीं मुझे किताब दो। इसमें सबसे शुद्ध वर्ड हमें कौन सा दिखाई दे रहा है? मुझे किताब दो, इसमें ऑप्शन सी सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए उनचास नंबर क्वेश्चन क्या बोला है, उनचास नंबर बोला मधुर शब्द में प्रत्यय कौन है? प्रत्यय अंतिम में देखते हैं तो अंतिम में र आ रहा है, तो मधु में र जुड़ गया तो मधुर हो गया, तो इसमें ऑप्शन डी डी टच करेंगे र। अब बोल सकते हैं कि आप सर यहाँ भी र है यहाँ भी र, अरे भैया यहाँ पर आधा र है, र में हलंत लगाया, हलंत दर्शाता है कि वो संख्या आधा है, चाहे वो अंक आधा है, चाहे वो, वो लेटर आधा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये नहीं होगा, ये वाला र होगा, इसमें से ऑप्शन डी हो जाएगा। पचासवां क्वेश्चन है कि सूर्योदय सूर्योदय हुआ और कुहासा जाता रहा किस वाक्य का उदाहरण है? देखो सूर्योदय हुआ और कुहासा जाता रहा, ये दोनों संयुक्त है, मतलब मिला हुआ है, तो संयुक्त वाक्य हो जाएगा, इसमें से ऑप्शन बी सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देख सकते हैं इक्यावन नंबर, रंगप्पा किस का, किस किस्म का आदमी था? तो जुआरी था वो, तो ऑप्शन इसमें से बी टच हो जाएगा। इक्यावन नंबर हो गया। आगे क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ।
बावन नंबर क्वेश्चन देखो, मंगमा ने ब्याह में बहू को, बहू के लिए क्या दिए थे? तो मंगमा जो थी ना, अपने बहू के, अपने बेटे के ब्याह में बहू को जानते हैं कर्ण फूल, कड़े, झुमकी सब चीज़ दिया था। इनमें से सभी मार दीजिएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। तिरपन नंबर क्वेश्चन देखिए, दोहते विश्वास कहानी में राजेंद्र मिश्रा क्या थे? अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन है कि दोहते विश्वास जो कहानी है उसमें राजेंद्र मिश्रा मिश्रा क्या थे? संपादक थे भाई, प्रकाशक थे, निर्देशक थे या अभिनेता थे? तो वो क्या थे? संपादक थे एक तरह से। इसमें से ऑप्शन आप टच कर लीजिएगा, कौन सा, ए टच करिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ चौवन नंबर, बोला कि सीता का कौन लड़का, सीता का कौन लड़का हमेशा चुप रहा था? देखो सीता का तीन लड़के थे, पहला कैलाश, दूसरा नारायण, तीसरा बिज्जू। देखो सीता के जौन सबसे जो चुप रहने वाला लड़का था ना, वो छोटा लड़का था। सीता के बड़े लड़के का नाम आप पढ़े होंगे, जो छोटका हिंदिया है ना उसमें, उसमें सीता के बड़े लड़के का नाम कैलाश है, सबसे छोटे लड़के का नाम बिजू है। तो बिजू हमेशा चुप रहता था, ऑप्शन इसमें से सही हो जाएगा कौन सा, सी सी होगा। पचपन नंबर क्वेश्चन, किसकी पत्नी ने दाल का हलवा बनाया था? तो कैलाश की पत्नी ने अपने घर में कौन सा हलवा बनाया था? दाल का हलवा, इसमें ऑप्शन ए सी हो जाएगा, ठीक है। आगे क्वेश्चन देख सकते हैं, आगे क्वेश्चन छप्पन नंबर देखिए। छप्पन नंबर बोला है कि नगर कहानी के अनुसार पहले दिन पाप पति को क्या हुआ था? भाई खांसी हुआ था, खांसी यानी खांसी नहीं सॉरी बुखार हुआ था। बुखार के बाद उसे मेनिनजाइटिस रोग हुआ था। कौन सा मेनिनजाइटिस रोग हुआ था, जिसके कारण से मदुरै शहर में अपने पाप पति का इलाज कराने गई थी। तो इसमें ऑप्शन डी टच करेगा, ठीक है। अगला, बिज्जू की पत्नी का क्या नाम था? यह देखिएगा बिज्जू जो था ना सीता के सबसे छोटे लड़के, चुप रहने वाला लड़का था, उसके उसके पत्नी का नाम मतलब उसके मेहरारू का नाम पुष्पा था। इसमें ऑप्शन ए टच कर लीजिएगा। यहाँ अंठावन नंबर क्वेश्चन बता रहा हूँ, वल्ली अम्बाल क्या नहीं जानती थी? पढ़ना, रोना, सोना, खाना। तो भैया वल्लू वल्ली अम्बाल वो पढ़ना नहीं जानती थी, किताब उताब पढ़ नहीं पा रही थी, तो अंठावन का हो जाएगा ये। अगला उनसठ नंबर, लक्ष्मी के ससुर किस बांध में काम करते समय पत्थर से दबकर मर गया था? तो हीराकुंड बांध की इसमें चर्चा की गई है, तो इसमें से हो जाएगा हीराकुंड बांध, ये हो जाएगा उनसठ का। यहाँ देखो इसमें आपको ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा हूँ, मैं दिखाई दे रहा हूँ। उनसठ नंबर, लक्ष्मी के ससुर किस बांध में काम करते समय पत्थर से दबकर मर गए थे? तो ऑप्शन डी टच करिएगा, हीराकुंड बांध में, इसमें ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे क्वेश्चन दिखा रहा हूँ, साठ नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं। साठ नंबर क्वेश्चन है, माँ की अस्पताल अस्पताल को किसकी उपमा दी जाती है? माँ जो थी ना वो मंगू की माँ अस्पताल को किस किसकी उपमा देती है? गौशाला, करगार, पाठशाला, छात्रावास। तो गौशाला बोलती है कि भाई मैं एक माँ होकर अपनी मंगू पागल बेटी का ख्याल नहीं रख सकती हूँ, तो वो तो डॉक्टर तो क्या होता है गौशाला के जैसे बच्चे को बच्चे के संग व्यवहार करते हैं। तो माँ जो थी ना मंगू की माँ, वो अस्पताल को गौशाला मानती थी जहाँ गाय रखी जाती है, उसकी बात करती है। इसमें ऑप्शन टच करिएगा। इकसठ नंबर, जाति पाति तोरक मंडल का वार्षिक सम्मेलन कब हुआ था? देखो जाति पाति तोरक मंडल का वार्षिक सम्मेलन ये 1936 में हुआ था। आ किनके द्वारा हुआ था? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा हुआ था। इसमें ऑप्शन ए टच कर लीजिएगा। आप पूछेगा किनके द्वारा हुआ था? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आप मार लीजिएगा, ठीक है। बासठ नंबर, बीस के दांत कहानी में खोखा किन मामलों मामलों में अपवाद था? तो घर के नियम के धज्जियां उड़ाने में तो बहुत आगे था वो, ठीक है। तिरसठ नंबर क्वेश्चन देखिए, तिरसठ नंबर क्वेश्चन क्या है कि बोल रहा है तिरसठ नंबर क्वेश्चन आपका कि मैक्स मुलर को किसने वेदांतियों का वेदांती कहा था? तो स्वामी विवेकानंद जो थे ना, मैक्स मुलर को वेदांतियों का वेदांती कहा था। इसमें ऑप्शन बी सी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला चौसठ नंबर हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। चौसठ नंबर बोला है कि हेकल क्या थे? देखो हेकल जो थे ना वो प्राणी विज्ञान मतलब जंतु वैज्ञानिक थे, इसमें ऑप्शन बी टच कर लीजिएगा। आगे क्वेश्चन आपको दिखा रहे हैं पैंसठ नंबर क्वेश्चन। पैंसठ नंबर बोला है नाखून क्यों बढ़ते हैं, यह प्रश्न लेखक से किसने पूछा था? लेखक की सबसे छोटी लड़की ने लेखक से प्रश्न पूछा था, ऑप्शन ए हो जाएगा। देखो छियासठ नंबर क्वेश्चन बोला है कि कलिंग लिपि, कलिंग लिपि भारत के किस प्रदेश में लिखी जाती, लिपि लिख, किस प्रदेश की लिपि थी? देखो कलिंग जो लिपि थी ना वो भारत के उड़ीसा प्रदेश की क्या थी, एक लिपि थी, ऑप्शन इसमें बी टच करिएगा, ठीक है। सड़सठ नंबर क्वेश्चन, लेखक के रिश्तेदार ने बहादुर पर क्या आरोप लगाया था? तो पैसे चुराने का आरोप लगाया था, इसमें से ऑप्शन डी हो जाएगा। जो बच्चा कहानी पढ़ा होगा ना उसका एक क्वेश्चन छूटेगा। अरे हिंदी तो कहीं हम बल्ले बल्ले करवा दिए आप लोगों का, ठीक है। अड़सठ नंबर देखिए, अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, एक वृक्ष की हत्या शीर्षक कविता में वृक्ष को कवि ने किस रूप में प्रस्तुत किया था? तो मानव के रूप में प्रस्तुत किया था कि जो वृक्ष था ना वो एक बूढ़े चौकीदार के रूप में था, इसमें से ऑप्शन हो जाएगा आपका आ, क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है। उनहत्तर नंबर, रेनर मारिया रिल्के के पिता का क्या नाम है? आगे ही बताया था, रेनर मारिया रिल्के के पिता का नाम था जोसेफ रिल्के, इसमें से ऑप्शन सी सी हो जाएगा। सत्तर नंबर आप देख सकते हैं, सत्तर नंबर क्वेश्चन है, कवि जीवनानंद दास किस भाषा के कवि है? इस लगता है पीछे क्वेश्चन कर चुका है। कवि जीवनानंद दास किस भाषा के कवि है? बांग्ला भाषा के कवि है। अगला क्वेश्चन इकहत्तर नंबर आप देख सकते हैं कि मेरी नींद के दौरान कुछ इंच बढ़ गए पेड़, यह पंक्ति किस कविता से है? तो भाई हमारी नींद कविता से है, ठीक है, ऑप्शन इसमें से हो जाएगा बी। अब आगे दिखा रहा हूँ बहत्तर नंबर क्वेश्चन आपको। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है देखिए कि छोड़ा हुआ रास्ता कहानी संग्रह किन की रचना है? छोड़ा हुआ जो रास्ता है ना ये अज्ञेय की रचना है, मतलब सच्चिदानंद हीरानंद वत्सायन अज्ञेय की रचना, ऑप्शन सी हो जाएगा। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, तिहत्तर नंबर बोला है कि हिरोशिमा शीर्षक कविता सूरज कहाँ निकला था? तो भाई नगर के चौक पर, चौक पर निकला था, इसमें से ऑप्शन हो जाएगा कौन सा आपका, सी हो जाएगा, ठीक है। आगे क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ। चौहत्तर नंबर, चौहत्तर नंबर है कवि प्रेमघन के किस काव्य में ग्रामीण जीवन का यथार्थ चित्रण मिलता है? देखो प्रेमघन का जीर्ण जनपद, जीर्ण जनपद जो है ना है सब इन्हीं का लिखा गया किताब है, लेकिन जीर्ण जनपद में प्रेमघन जो है ना उसमें ग्रामीण जीवन की चर्चा की है, तो इसमें से ऑप्शन सी आप टच कर दीजिएगा। आगे देखो ढ, ढ पता है ट ठ द जो ना ये ट आएगा, ठीक है ना, ट ट त ट मूर्धा से जो बोली जाती है, ट ठ ड का उच्चारण स्थान मूर्धा होता है, तो आपको ढ यहाँ पर क्या ध दिया है नहीं, ध दिया है तो ध का उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा, मूर्धा हो जाएगा, इसमें से मूर्धा टच कर लीजिएगा। अभी 25 और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ध्यान रखिए एकदम बढ़िया से, क्योंकि एग्जाम नजदीक है ना, नहीं ध्यान से समझिएगा तो भाई दिक्कत हो जाएगा। यशोदा शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो यशोदा का यश जोड़दा हो जाएगा, तो इसमें ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन सतहत्तर नंबर, पुस्तक शब्द में कौन सी संज्ञा? तो पुस्तक कहने का मतलब उसमें सारा किताब आ जाएगा, हिंदी, इंग्लिश, मैथ, उर्दू, फारसी जितना भी है, तो पुस्तक जाति का बोध करा रहा है, इसका मतलब जातिवाचक हो जाएगा। आगे मैं आपको क्वेश्चन दिखा रहा हूँ अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, दया शब्द क्या है? देखो दया, दया क्या होता है, मतलब किसी पर दया कर देना, एक स्त्रीलिंग रूप हो जाती है, ना, ये ऑप्शन ए हो जाएगा। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन, उनासी नंबर क्वेश्चन देखिए, उनासी नंबर है ओष्ठ, ओष्ठ क्या है? देखो ओष्ठ का मतलब ओठ, ओठ का तद्भव रूप ओष्ठ होता है, तो ओष्ठ एक तद्भव है, इसमें से ऑप्शन कौन सा टच कर लेंगे, बी टच कर लेंगे। आगे मैं दिखा रहा हूँ अस्सी नंबर क्वेश्चन आपको, बोला पूज्य का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? देखो पूज्य का स्त्रीलिंग रूप पूज्या होता है, ऑप्शन बी टच कर लीजिएगा। इक्यासी नंबर, जो सोएगा सो खोएगा, देखो ये संबंध बना है, जो सोएगा सो खोएगा, संबंध बन रही है, ये तो ये बोला किस सर्वनाम का उदाहरण है, तो संबंधवाचक सर्वनाम का उदाहरण है, ऑप्शन इसमें से आप सी टच कर लीजिएगा। आगे मैं आपको दिखा रहा हूँ क्वेश्चन बयासी नंबर, बोला है शेर भर दूध, शेर भर का मतलब परिमाण का बोध करा रहा है, वजन का बोध करा रहा है, तो शेर भर शेर भर बोध किस विशेषण का उदाहरण है, तो परिमाण वाचक है चाहे परिमाण बोधक का उदाहरण है, ठीक है ना, तो इसमें ऑप्शन ए टच कर लीजिएगा। तिरासी नंबर है, वह खा चुका था, किस काल का उदाहरण है? अरे लड़को बताया खा चुका था, बीत गया है, इसका मतलब कौन सा होगा, भूतकाल होगा, इसमें ऑप्शन कौन सा टच कर लेंगे, सी टच कर लेंगे। आगे क्वेश्चन देखो चौरासी नंबर, बोला कि सुहावन शब्द में प्रत्यय कौन सा है, तो अंतिम वन है, इसका मतलब सुहावन में कौन सा प्रत्यय हो जाएगा, वन हो जाएगा, प्रत्यय अंतिम देखी जाती है। अगला क्वेश्चन देखिए, बोला कि शोकाकुल शब्द में कौन सा समास है, देखो शोकाकुल में तत्पुरुष समास होता है, इसमें से ऑप्शन डी टच कर लीजिएगा। आगे क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ, छियासी नंबर क्वेश्चन जैसा आप देखेंगे, छियासी नंबर क्वेश्चन है, अनूठा शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? देखो अनूठा अनुपम ये सब एक ही होता है, ठीक है ना, तो अनूठा शब्द का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा अनुपम, इसमें से हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देख सकते हैं सतासी नंबर, बोले अनुलोम का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? अनुलोम का मतलब सीधा होता है और प्रतिलोम का मतलब उल्टा होता है, तो अनुलोम शब्द का विपरीतार्थक शब्द प्रतिलोम हो जाएगा, इसमें से ऑप्शन ए टच कर लीजिएगा, ठीक है ना। अभी तेईस गो तेरह को और लगभग क्वेश्चन बचा है, उसको भी देखते हैं, उसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन पर हम लोग बात करेंगे। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन है, घर बसाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? घर को नहीं, लड़का घर बसा लिया मतलब ब्याह कर लिया, तो ऑप्शन घर बसाना मुहावरे का अर्थ ऑप्शन बी टच कर लीजिएगा, विवाह विवाह करना, ठीक है। आप देख सकते हैं नवासी नंबर क्वेश्चन, परोक्ष शब्द में कौन सा समास है? तो याद देखिए परोक्ष जो शब्द है ना उसमें अव्ययी भाव समास है। कौन सा समास है? अव्ययी भाव समास है। आगे मैं आपको नब्बे नंबर क्वेश्चन दिखा रहा हूं और नब्बे नंबर क्वेश्चन को ध्यान से आप समझिएगा। बोला है एक पंथ दो काज, लोकोक्तिया का क्या अर्थ है? तो बाबू एक काम के साथ दूसरा काम हो जाना, यही तो होगा एक पंथ दो काज, ठीक है ना। एक है मतलब एक पंथ हुआ दो काम हो गया, ठीक है ना, एक तीर चलाएगा दो निशाना लग गया, तो यहाँ पर हो जाएगा एक काम के साथ दूसरा काम हो जाना, ऑप्शन इसमें सी टच कर लीजिएगा। इक्यानवे नंबर है, वह जा रहा है, वह जा रहा है, जा अभी जा रहा है, ध्यान दीजिए, वह जा रहा है, अभी गया नहीं है, जा रहा है, रास्ते में काम कर रहा है, इसका मतलब कौन सा काल हो जाएगा? वर्तमान काल। याद देखिएगा हई आपका नहीं होगा, इसमें कौन सा होगा? वर्तमान काल होगा, ऑप्शन हो जाएगा इसमें से सी सी हो जाएगा। वह जा रहा है किस काल का उदाहरण है? तो भाई वर्तमान काल का उदाहरण है। बानवे नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं, बानवे नंबर बोल रहा है कि नयन शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो नयन शब्द का संधि विच्छेद ने जोड़ अन होता है, तो इसमें ऑप्शन सी टच कर लीजिएगा। तिरानवे नंबर है, परिणय शब्द में कौन सा उपसर्ग, उपसर्ग पूछ रहा है तो आप पहले वाले चल जाएंगे, तो पहले वाले में आपका परि आ जाएगा, तो परि, परिणय शब्द में कौन सा उपसर्ग हो जाएगा? परि उपसर्ग हो जाएगा, इसमें से सी टच करिएगा। आगे दिखा रहा हूँ चौरानवे नंबर क्वेश्चन आपका, ध्यान दीजिएगा। चौरानवे नंबर क्वेश्चन है, अपमान, अपना, अपमान शब्द का विलोम क्या होता है? अपमान का सम्मान होगा, ऑप्शन इसमें से सी टच कर, बी टच कर लीजिएगा, ठीक है। सांवर दैया किस पाठ का रचनाकार है? धरती कब तक घूमेगी के लेखक कौन है? सांवर दैया, इसमें से ऑप्शन ए टच कर लीजिएगा, ठीक है। आगे कुछ और क्वेश्चन बचा पांच को, उसको भी हम लोग देख लेते हैं और क्लियर कर लेते हैं। हिंदी का ये आपको ऑब्जेक्टिव क्लियर करा है, इसके बाद लॉन्ग मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। देखो तो शहरों में रोज दही देना और महीने के बाद पैसा लेना। देखो महीने के बाद पैसा लेना मासिक, सप्ताह के बाद पैसा लेना साप्ताहिक होता है। तो बोले शहरों में रोज दही देना और महीने बाद पैसा लेने को क्या कहते हैं, मासिक कहते हैं। लक्ष्मी को कितनी लड़कियां थी, या देखिए लक्ष्मी की दो छोटी छोटी बच्चियां थी और एक, एक, एक गोद में क्या था उसका बच्चा था, एक बड़ा लड़का भी था अच्युत जिसका नाम था, तो उसी को बांध बांध की सेवा में भेजी थी। लक्ष्मी को कितनी लड़कियां थी, तो दो लड़कियां थी। अगला बांध, अगला क्वेश्चन आप देखिए जरा सा। अगला क्वेश्चन है कि बांध की निगरानी के लिए लक्ष्मी ने किसे भेजा था, तो अपने बड़े लड़के को भेजा था, ऑप्शन ए हो जाएगा। वो निन्यानवे नंबर क्वेश्चन आपका, निन्यानवे नंबर क्वेश्चन देखिए कि कौन पाप पति को अकेली छोड़कर नहीं जाना चाहती थी, उसकी माँ जो थी वल्ली अम्बाल, वो छोड़कर नहीं जाना था, जाना चाहती थी। अंतिम क्वेश्चन आपका सौवा है कि वाष्प शब्द क्या है। देखो वाष्प शब्द एक तत्सम रूप है, कौन सा तत्सम रूप है। तो इस तरह से आपका जो है ना हिंदी का सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैंने करा लिया, इसका आप नोट्स बना लीजिएगा, ध्यान से इस सब चीज़ को रिवाइजिंग कर लीजिएगा। अब जैसे हम लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं कि बाबू लॉन्ग क्वेश्चन हिंदी में क्या क्या आता है। देखो बुआ हिंदी में जो लॉन्ग क्वेश्चन है ना उसमें आपको क्या देगा, ऐसे बद देगा कि बोला कि निम्नलिखित गद्यांशों में गद्यांशों में सर किसी एक गद्यांश को पढ़कर हमें क्या करना, उत्तर देना है। दो गो गद्यांश दिया है, देखो ये क नंबर है, आ ख नंबर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। दोनों गद्यांश को पढ़कर हमें क्या करना है, प्रश्न उत्तर देना है। क्या करना है, देखो ये ख नंबर है, ऊपर दिखाई दे रहे हो ख नंबर है। तो इस गद्यांश को भी क्या करना, पढ़कर हमें ऊपर देखो हई जो है ना, यहाँ पर हई जो गद्यांश आपको दिया है, यहाँ पर इस गद्यांश का प्रश्न उत्तर भी बहुत सारा दिया है। देखो हई जो क नंबर गद्यांश दिया है, इसका प्रश्न उत्तर भी यहाँ प्रश्न भी दिया है, यहाँ देखो प्रश्न दिया कि हमारे शत्रु कौन है, इसी गद्यांशवा को पढ़कर हमें क्या करना, प्रश्न उत्तर देना है। तो दो को दिया रहेगा तो उसमें से क्या करना है, एक हमें बनाना है। और ये गद्यांश पढ़ के करीबन से करीबन आपका क्वेश्चन बीस नंबर का आता है बाबू। गद्यांश पढ़ का प्रश्न कितने नंबर का, बीस नंबर का आता है, देख सकते हैं। हाँ, एक नंबर क्वेश्चन गद्यांश पढ़ के ही लिखना है, ये कितने नंबर का है, तो ये आपका करीबन से करीबन दस नंबर का गद्यांश है। और दूसरा भी गद्यांश आपको दिया है, इसमें भी दो को दिया रहेगा। देखो यहाँ दो नंबर क्वेश्चन आपको दिखाई दे रही होगी, गद्यांश है। निम्नलिखित गद्यांशों में सर किसी एक गद्यांश को पढ़कर हमें उसका उत्तर देना है, तो ये भी आपका दस नंबर गद्यांश पूछेगा, यानी टोटल गद्यांश जो है ना बीस नंबर का पूछता है। तो बाबू इस गद्यांश को बढ़िया से जाकर आप रिपीट कर लीजिएगा, क्योंकि ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है ना। अगला दिखा रहा हूँ, ये तो आपका रहा दो में से एगो गद्यांश पढ़कर हमें जवाब देना है, मतलब बीस नंबर का हमारा गद्यांश पूछता है, ये क्लियर हो गई। अब आगे दिखा रहा हूँ, अगला जो क्वेश्चन तीसरा नंबर क्वेश्चन है वो निबंध लिखने के लिए देगा। दस नंबर का आपका निबंध आता है, देखो दस नंबर का क्या आएगा, निबंध आएगा बाबू। तो इसको भी आप बढ़िया से जाकर क्या करिए, क्लियर कर लीजिए। निबंध कैसे लिखना है, नहीं भी आपको निबंध आती है कैसे लिखना है, तो इसका मैं तरीका पहले भी बता चुका हूं, आपको प्लेलिस्ट में वीडियो मिलेगा निबंध कैसे लिखते हैं, जाकर आप सर्च कर लीजिए, आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगला देखो ये दस नंबर का मिलेगा, ठीक है ना। अगला मैं आपको दिखा रहा हूँ, आगे है आपको लेटर लिखने के लिए चौथा दिखा रहा हूँ। देखो बोला है कि निर्धन छात्र मतलब कुछ भी हो, आ देखो लेटर कैसे हिंदी में लिखना आपको नहीं आती है, इसका भी तरीका हम ट्रिक बताएं कि लेटर आपको कैसे लिखना है हिंदी में। ये पांच नंबर का लेटर लिखने का तरीका आता है। या संवाद भी कैसे कर जाती है हिंदी में, देखो आगे अथवा में ऑप्शन दिया संवाद, तो संवाद भी नहीं आती है तो संवाद का भी मैं ऑप्शन दिया हूँ कि मतलब संवाद कैसे लिखना है, ये सब चर्चा मैं कर चुका हूँ, तो जाकर देख लीजिएगा, सब आपको प्ले में वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। अगला पांचवा क्वेश्चन देखिए, पांचवा बोला है कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर बीस से तीस शब्द में देना है। देखो यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन कि, कि निम्नलिखित प्रश्नों में से पांच प्रश्नों का हमें उत्तर देना है। ये दस नंबर का, यानी किताब का क्वेश्चन दस नंबर का पूछता है, दस नंबर का पूछता है। तो प्रश्न जैसे अंबेडकर के अनुसार जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी के एक प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण कैसे कैसे बनी थी, चाहे कैसे है। देखो बुआ, जो जो मैं हिंदी पढ़ाया हूँ, जो बच्चे बढ़िया से हिंदी को क्लियर किए होंगे ना, उनके लिए सब क्वेश्चन हार्ड नहीं है। देख सकते हैं क्वेश्चन क्या क्या दिया है, देख सकते हैं ये क्वेश्चन, यही सब क्वेश्चन दस को दिया रहेगा, जिसमें से पाँच को क्वेश्चन बनाना है आपको, यानी दस नंबर का। आगे जो क्वेश्चन है वो देखिए, छठा जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसी एक प्रश्न का हमें एक्सप्लेन करना है। जैसे एक्सप्लेन मतलब सप्रसंग व्याख्या करना है, जैसे मैं तुम्हारी वेश हूँ, मैं तुम्हारा वेश हूँ, तुम तुम हमारी वृत्ति हो, ये सब तो आपको चैप्टर पढ़ा देगा, चैप्टर का एक्सप्लेन करने के लिए देगा। तो समझ में आ रही है क्या क्या दे रहा है, मैं आपको यहाँ पर साइड में समझा रहा हूँ। बीस नंबर का आपको गद्यांश देगा पढ़ कर ले, उसको लिख आंसर लिखने के लिए। दस नंबर का आपको निबंध देगा, पाँच नंबर का आपको लेटर लिखने के लिए देगा, और उसके बाद आपको बता देता हूँ पाँच नंबर का लेटर देगा, और उसके बाद दस नंबर का प्रश्न उत्तर देगा, आप पाँच नंबर का एक्सप्लेशन एक्सप्लेनेशन करने के लिए देगा। इन सभी को आप जोड़ कर देखिए, पचास नंबर का लॉन्ग क्वेश्चन हो रही है, अब पचास को ऑब्जेक्टिव, इन सभी को मिलाई जा रही है, सौ नंबर आ जा रही है। तो बाबू ये सारा सौ नंबर हिंदी में बल्ले बल्ले में करवा चुका हूँ, एक एक चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ, जाकर देखिए। और सौ में सौ अगर हिंदी में आप नहीं उठाते हैं तो कम से कम पंचानवे नंबर हिंदी में उठाकर हमारे स्कूल का आप नाम रोशन करिए, हमारे चैनल का नाम रोशन करिए, ठीक है ना। तो हिंदी की सारी बात आपको समझ में आ गई हो। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में हम लोग कोई और सेट स्टार्ट करते हुए फिर मिलेंगे।